Everyone, this is manjeetrawat, your online instructor. Welcome to our YouTube channel. आज जो हम बात करने वाले हैं विच इज़ रियली इंपॉर्टेंट, और आज की डिमांड में ये आप बोल सकते हैं टॉप में है, हर एक वैकेंसीज में, हर एक ऑर्गेनाइजेशन की, आ, के जेडी में, मींस क्लाउड से रिलेटेड अगर कोई वैकेंसीज आप देख रहे हैं या क्लाउड से रिलेटेड कोई आपके पास जेडी आया है मेल में, तो आज जो हम टॉपिक बात करने वाले हैं वो 100% आपके जेडी में मेंशन रहेगा। I am talking about the DevOps. बहुत पहले से डिसाइड हुआ था कि हम devops की वीडियो प्रोवाइड करें। रिसेंटली हमने एक लाइव सेशन की रिकॉर्डिंग शेयर की थी, बट अनफॉर्चुनेटली उसमें वॉइस रिकॉर्ड नहीं हुई थी due to reason of security, क्योंकि वो माइक्रोसॉफ्ट का प्रोसेस था और माइक्रोसॉफ्ट के टूल से मैंने रिकॉर्ड किया था, तो दैट्स वाई सिक्योरिटी की वजह से उसमें वॉइस रिकॉर्ड नहीं हुई थी। आ, लगभग एक महीने पहले की बात है। बट हमने प्लान किया है कि आपको जिस तरीके से हमने एडमिनिस्ट्रेटर की playlist दे रखी है, आर्किटेक्ट की playlist है, अमेजन की playlist है या वीएमवेयर की playlist है, उसी तरीके से हम आपको devops की पहले Azure DevOps की बात करेंगे, उसके बाद फिर AWS DevOps की बात करेंगे, means core related to the automation, coding और किस तरीके से एक ऑर्गेनाइजेशन के लिए एक डेवलपमेंट के लिए प्लेटफॉर्म कैसे तैयार किया जाता है, उन सभी के बारे में हम बात करने वाले हैं। डे वन है, एजेंडा जानना हमारे लिए जरूरी है। किसी भी टेक्नोलॉजी की आप प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि आपको डेडिकेशन के साथ उस पर टाइम देना पड़ेगा। प्लस आपका जो रोड मैप होता है, जो प्रिपरेशन करने की आ, आ, का तरीका है, वो आपका परफेक्ट होना चाहिए कि आप सबसे पहले आप ये चेक करेंगे कि कौन-कौन से कंटेंट या कौन-कौन से certification इसमें आते हैं और उसमें कौन-कौन सी सर्विसेज आपको सीखने को मिलेगी। इस वीडियो में हम आपको कंप्लीट इंफॉर्मेशन देने वाले हैं कि एक Azure DevOps बनने के लिए आपके पास कौन-कौन से certification है, किस-किस certification के लिए आप जा सकते हैं, प्लस कौन-कौन सी टेक्नोलॉजी आपको आनी चाहिए। आपको रिलेटेड टू द डेवलपमेंट है, मीन्स आपको कोडिंग आती है, लैंग्वेजेस आती है, पावरशेल की स्क्रिप्टिंग आती है, ऑटोमेशन में आपको थोड़ा बहुत आइडिया है, या फिर आप पूरी तरीके से आर्किटेक्ट हैं, मीन्स आपको कोडिंग का या लैंग्वेज का कोई भी आइडिया नहीं है, बट आपको नेटवर्किंग, आपको सर्वर हैंडल करना, स्टोरेज मैनेज करना, सिक्योरिटी लगाना, ये सारी चीजें बहुत अच्छे तरीके से आती हैं। तो पहले तो हम इस कंफ्यूजन पे बात करेंगे कि अगर अपने पास कोडिंग या लैंग्वेजेस नहीं है तो क्या हम devops की तरफ मूव कर सकते हैं। दूसरा, अगर हमारा पूरा का पूरा एक्सपीरियंस डेवलपमेंट पार्ट में है तो कितना ज्यादा बेनिफिशियल रहेगा कि हम अपना कैरियर एज्योर के devops में, अपना कैरियर एज्योर के devops में बनाएँ। कंप्लीट तरीके से डिस्कस करेंगे, 100% practical के साथ बात करेंगे, राइट। कोई भी पीपीटी का इस्तेमाल नहीं करेंगे, डायरेक्टली पोर्टल पे चलेंगे और पोर्टल पे जो एक्टिविटी होती है रियल एनवायरनमेंट में, जो ऑर्गेनाइजेशन अपने एनवायरनमेंट में सेटअप लगाते हैं, उन सभी सेटअप के बारे में बात करेंगे। As you know about the Teach Me Cloud YouTube channel, हमेशा कोशिश करता है कि आपको लाइव practical प्रोवाइड करे ताकि आपका टाइम सेव हो सके और आपको practical जो है नॉलेज मिल सके, राइट। तो ये अपने पास एजेंडा है, इस पे हम आज डिस्कस करने वाले हैं।
मैं आपको थोड़ा सा हिंट दे दूँ कि अगर आपके पास डेवलपमेंट का नॉलेज है, मीन्स आपको डॉट नेट पता है, आपको गिटहब चलाना आता है, गिटहब की सर्विसेज या गिटहब का जो प्लेटफॉर्म है, रेपोजिटरी है, उस पर कैसे अपने कोड को अपलोड करते हैं, कैसे एग्जिस्टिंग कोड को ढूंढ करके अपने डेवलपमेंट पार्ट में कॉपी करते हैं, इन सब के बारे में अगर आपको आइडिया है तो प्री रिक्विजिट आपके लिए परफेक्ट है। मीन्स आप डायरेक्टली Azure DevOps की तरफ मूव कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि अगर आपका पूरा का पूरा कैरियर या पूरा का पूरा एक्सपीरियंस अभी तक आपने आर्किटेक्ट पे दिया है या एडमिन ऐसे टास्क परफॉर्म किया है, बट आप अब आप प्लान कर रहे हैं कि नहीं थोड़ा सा मार्केट के हिसाब से चलते हैं, मीन्स जो डिमांड है ऑर्गेनाइजेशन की, जो IT companies की डिमांड है, उस बिहाफ पे अगर आप अपनी प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो कोई भी हेडेक की बात नहीं है कि आपको कोडिंग नहीं आती, लैंग्वेज नहीं आते हैं, या फिर आपको कोई सा भी मीन्स जावा, पाइथन या एच टी एम एल नहीं आता, कोई दिक्कत नहीं। DevOps के केस में जो इंपॉर्टेंट पार्ट है कि ये आपको प्लेटफॉर्म्स प्रोवाइड करते हैं। अगर आपको थोड़ा बहुत भी आइडिया है, मीन्स या फिर बेसिक सा आइडिया है कि एच टी एम एल में कैसे कोड मेंशन किया जाता है, डॉट नेट में कैसे राइट करते हैं, क्योंकि अपने पास एन नंबर ऑफ ऑप्शन है कि आप डायरेक्टली कोड को कॉपी करके एग्जीक्यूट करेंगे और वो रन हो जाएगा। प्लेटफॉर्म को मैनेज करना अगर आपको आता है दैट्स इनफ। धीरे धीरे, एक दिन में तो नहीं, लेकिन धीरे धीरे आपको ये जो बेसिक सी रिक्वायरमेंट है कोडिंग की, बहुत ही ज्यादा मैनुअल सी रिक्वायरमेंट है कोडिंग की, वो आपको आना स्टार्ट हो जाएगी और डेफिनेटली आप Azure DevOps की जो सर्विसेज हैं, जो कंटेंट है, वो आप आसानी से मैनेज कर पाएंगे। अभी हम आपको स्क्रीन पे ले चलेंगे और आपको जब कंटेंट के बारे में बताएंगे कि ये कंटेंट अगर आपको आते हैं तो आप एक Azure DevOps का certification कर सकते हैं या Azure DevOps के लिए जो भी जॉब्स है उसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, तो आपको आइडिया लग जाएगा कि हाँ उतना ज़्यादा टफ नहीं है जितना हम माइंड में सिनेरियो बना के रखे हैं कि DevOps का मतलब नई कोडिंग आनी चाहिए या लैंग्वेजेस आनी चाहिए, तो ऐसा कुछ है नहीं। अभी हम practically इसको सबको रिजॉल्व करते हैं, ठीक है। उम्मीद है कि आपको आइडिया लग गया होगा कि DevOps में हम क्या एक्टिविटी परफॉर्म करने वाले हैं। तो चलिए आपको ले चलते हैं स्क्रीन पे, डेस्कटॉप पे, और गाइड करते हैं कि DevOps के लिए क्या-क्या इंपॉर्टेंट पार्ट है। एज्योर ने दो certification प्रोवाइड कर रखे हैं अगर डेवलपमेंट की बात करें तो, एक तो है 204 और दूसरा है 400। मीन्स अगर स्टार्टिंग की बात करें तो आप 204 से स्टार्टिंग कर सकते हैं। आगे चल के अगर आपको कोर इसमें कैरियर बनाना है तो AZ 400, AZ 400 पे आप अपना कैरियर के कंटेंट को तैयारी को, को तैयार कर सकते हैं। और इन्हीं दोनों certification के बिहाफ पे आप किसी भी DevOps की जॉब को, किसी भी DevOps के इंटरव्यू को आसानी से क्रैक कर सकते हैं। कंटेंट क्या है, क्या-क्या ऑप्शंस आते हैं DevOps के केस में या क्या-क्या टूल्स हमें आने चाहिए, वो सब हम आपको डेस्कटॉप की स्क्रीन पे ले जाके दिखाते हैं ताकि आपको आइडिया लग जाए। तो चलिए मूव करते हैं अपने डेस्कटॉप के स्क्रीन पे और गाइड करते हैं कि क्या-क्या ऑप्शंस हमें पता होने चाहिए।
अभी हम डेस्कटॉप की स्क्रीन पे आ गए हैं और एज we discussed कि devops के लिए दो certification डिज़ाइन किए गए हैं। एक तो है Azure AZ one two zero four जो है developing solution for Microsoft Azure, और दूसरा है AZ400 जो है designing and implementing Microsoft DevOps solution. ठीक है, दोनों के कंटेंट और मॉड्यूल के बात करें तो 204 के केस में पाँच डिफरेंट मॉड्यूल हैं, जिसमें से DevOps Azure compute solution that give us option up to 25 to 30% questions आपको मिलेंगे फाइनल एग्जामिनेशन में। उसके बाद स्टोरेज, डेवलपर के लिए स्टोरेज, जो कि आपने एडमिन के केस में और आर्किटेक्ट के केस में भी देखा था। एज्योर सिक्योरिटी, जाहिर सी बात है, इंपॉर्टेंट है। एज्योर सिक्योरिटी आपको आना चाहिए कि कैसे आप इंप्लीमेंट करते हैं, कैसे आप अपने एप्लीकेशन को प्रोटेक्ट करते हैं एज्योर सिक्योरिटी के ज़रिए। Monitor troubleshooting optimize solution, definitely जब आप कोई सर्विस होस्ट करते हैं, कोई अपना सर्वर इस्टेब्लिश करते हैं, तो you should know about कि उसको मॉनिटर कैसे किया जाए, उसको ट्रबल शूट कैसे किया जाए, उसमें अलर्ट कैसे लगाया जाए। तो ये जो चौथा मॉड्यूल है which is help us to manage and monitor the services. अगला इंपॉर्टेंट पार्ट है कि connect and consume Azure services and third party services. तो कहीं ना कहीं जब आप थर्ड पार्टी सर्विसेज को इंट्रोड्यूस करते हैं अपने एज्योर पोर्टल के ऊपर, तो इस केस में जो सबसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है एज्योर एडी, आप कैसे आइडेंटिटी मैनेज करते हैं, कैसे सिक्योरिटी के साथ आप कंबाइन करते हैं दो अलग अलग सर्विसेज को, वो सभी पार्ट हम इसमें कवर करेंगे। ए टू जेड practical हम कोशिश करेंगे आपको प्रोवाइड करने के लिए, जैसे कि अदर playlist में दे रखे हैं, तो एज it is आपको इसमें भी हम प्रॉपर तरीके से practical प्रोवाइड करेंगे। अब 400 की बात करें तो आप कंपेयर कर सकते हो कि जैसे ए जी नाइन हंड्रेड है फंडामेंटल और उसके बाद ए जी थ्री जीरो फाइव है आर्किटेक्ट, तो आप इसको मान सकते हैं फंडामेंटल और इसको मान सकते हैं 305 का आर्किटेक्ट, क्योंकि इसमें कोर इम्प्लीमेंटेशन है devops का। आप कैसे सी आई सी डी पाइपलाइन तैयार कर सकते हैं, करते हैं, कैसे आप डेवलपमेंट पेज ओपन करते हैं, कैसे प्रोजेक्ट बनाते हैं, रिपोजिटरी कैसे क्रिएट की जाती है अपने ऑन प्रमाइसेस के एस डी के से, अपने ऑन प्रमाइसेस के डॉट नेट से या विजुअल स्टूडियो से कैसे अपने एज्योर को पोर्टल अटैच करते हैं, कैसे आप डिज़ाइन करके इंक्लूड करते हैं, वो सभी एक्टिविटी हम यहाँ पे प्रोसीड करेंगे। Design and implement source control, कैसे आप अपने गिटहब या पाइपलाइन के जो भी टूल्स हैं उनको कैसे मैनेज किया जाता है, वो हम अपने सेकेंड मॉड्यूल में पढ़ेंगे। Design and implement build and release pipelines, 40 to 45% इस केस में आपको एक अलग पोर्टल मिलेगा जिसके ज़रिए आप अपने डेवलपमेंट की एक्टिविटी परफॉर्म करेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट टास्क है, एक एक स्टेप को अगर आप ध्यान देंगे तो definitely with in two month यस, दो महीने आपको लगेंगे AZ204 और 400 को कंप्लीट करने के लिए। टू मंथ्स में आप रियलाइज़ करेंगे कि नहीं, I am able to perform the task for development. आपका करंट स्टेटस कुछ भी हो, आप आर्किटेक्ट हैं, एडमिनिस्ट्रेटर हैं या ऑलरेडी लैंग्वेजेस आपको पता है, आप किसी भी स्टेज पे हैं, बट अगर आप ये सीरीज़ प्रॉपर तरीके से, ये तो पूरी की पूरी playlist प्रॉपर तरीके से मैनेज कर पाते हैं, देख लेते हैं, और तो हंड्रेड परसेंट आप devops में जो इंटरव्यू है, devops के जो कंटेंट होते हैं, उस बिहाफ पे आप इंटरव्यू क्रैक कर पाएंगे। सिक्योरिटी कॉमन है, तो अपने playlist में हमने सिक्योरिटी की भी वीडियो अपलोड अप्लाई कर रखी है, अपलोड कर रखी है, तो कहीं ना कहीं उस सिक्योरिटी वाले playlist का भी आपको बेनिफिट मिलेगा। और लास्ट में इम्प्लीमेंट एंड इंस्ट्रूमेंटेशन स्ट्रैटेजीज, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को गाइड करना कि किस तरीके की सर्विस आपको लेनी चाहिए, किस तरीके की सर्विसेज आप मैनेज करेंगे, तो ये सभी पॉइंट्स हम डिस्कस करेंगे। उम्मीद है कि आपको एजेंडा क्लियर हो गया होगा। डे वन है, हम कोशिश करेंगे डेली बेसिस पे आपको devops की वीडियो प्रोवाइड करें। जिस तरीके से एडमिनिस्ट्रेटर की वीडियो आपको मिलती है डेली बेसिस पे, वैसे ही हम आपको डेवलपमेंट की एक वीडियो प्रोवाइड करेंगे। तो please stay tune with Teach Me Cloud और साथ ही साथ फटाफट Teach Me Cloud के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। 700 प्लस वीडियो हम आपके लिए क्रिएट कर चुके हैं अभी तक, और कोशिश करेंगे कि आने वाले टाइम पे बेस्ट से बेस्ट क्वालिटी प्रोवाइड करें आपको। ट्रेनिंग क्वालिटी जो कंटेंट होते हैं वो आपके लिए वर्थ इट हो, ताकि अगर आप हमारे वीडियोस पे पाँच मिनट, दस मिनट, पंद्रह मिनट, बीस मिनट जो भी टाइम देते हैं उसका कहीं ना कहीं आपको वैल्यू मिले। दैट्स इट गाइस, मिलते हैं अब अपनी क्लास में और डिस्कस करते हैं मोर अबाउट एज्योर डेवलपमेंट। थोड़ा सा डेवलपर का भी पार्ट हम लोग कवर करने वाले हैं। सो आज के लिए इतना ही। Take care, bye bye. Do subscribe Teach Me Cloud YouTube channel. Bye bye guys.